रेडियो खांची 90.4 FM हम सबका रेडियो मैं उर्वशी रांची विमन्स कॉलेज के हिंदी विभाग की विभागा ध्यक्षु हूँ आज मैं अपने विद्यार्थियों से रिति सद्धिका व्यधारा पर चर्चा करना चाहती हूँ रिति सद्धिका व्यधारा बीए के सिमिस्टर दो की पाठिक्रम में शामिल है उस धूल रूप से रिति साहित्य में दो प्रकार की रचनाएं दिखाई देती हैं प्रथम लक्षन सहित काव्य रचना और द्वीतिय लक्षन वीरहित काव्य लक्षन वी रहित रिती साहित्य को दो नाम दिये गए हैं आचारे विस्वनात प्रसाद मेस्र इसे लक्ष मात्र कावे और इसके रचैता को रिती सिद्ध कावी कहते हैं डॉक्टर नागेंद्र इसे रितिबद्ध कावे कहते हैं और इसके रचैता को काव्य कवी कहते हैं। रितिबद्ध शब्द को लेकर दोनों विद्वानों में मतभेध हैं। डॉक्टर नगेंदर के अनुसार रितिबध कवी वे हैं जिन्होंने रिति कृण्थों की रचना ना करके काव्य सिध्धान्तों या लक्षनों के अनुसार काव्य रचना की है। आचारे विस्वनात प्रसाद मिस्र इन कवियों को रितिसिद्ध कवी कहते हैं। उनके अनुसार रितिबध क्रिती उनहीं की नहीं थी जो लक्षन लिखकर और लक्षे बनाकर उसमें उनका विन्योग करते थे। प्रतियुक्त उनकी कृती भी रितिबद्धे ही थी जो लक्षन ग्रेंथ नरज कर रिती का संभार लेकर लक्षे प्रस्तुत करते थे जैसे बिहारी, रस्निधी, आधी। लक्षन वीरहित और लक्षन सहित दोनों प्रकार के सहित्ते में रिती का निर्वा हुआ है। लेकिन रिती निर्वाह में मौलिक रूप से भेध है। उसी के आधार पर आचार्य मिस्र ने इन कवियों को रिति सिद्ध कहा है। उनके विचारानुसार ऐसे कवी लक्षन ग्रंथ लिखने वाले रितिबध कवियों की भाती रिती की शास्त्र कथित बातों का पूरक पालन नहीं करते थे। शास्त्र इस्थिती संपादन मात्र इनका लक्ष नहीं था। कहीं तो चमतकार के लिए ये उक्तियां बानते थे और कहीं रसा भिव्यक्ति के लिए रिती शास्त्रों में गिनाई हुई सामगरी का त्याग करके अपने अनुभव और निरिक्षन से प्राप्त सामगरी में नूतंता का सन्निवेज करते थे। डॉक्टर नागेंद्र ने जिन्हें रिती बद्ध कवी कहा है वे रिती से इतने आवध नहीं है कि उन्हें रिती बद्ध कहा जाए। रिती काल के सर्वस्रेष्ट कवी बिहारी का जन्म 1595 इसवे में ग्वालियर में हुआ था। उनके एक मात्र काव्य ग्रंथ का नाम बिहारी सत्साई है जिसकी रचना 1662 इसवी में संपन्न हुई। बिहारी रिती काल के रिती सद्ध कवी माने जाते हैं। उन्होंने कोई लक्षन ग्रंथ नहीं लिखा तथा पी उन्हें रिती शास्त की भरपूर जानकारी थी जिसका उप्योग उन्होंने सत्साई में किया है। सत्सई के अनेक दोहों का अर्थ तब तक नहीं जाना जा सकता जब तक पाठक को काव्यांगों की जानकारी न हो बिहारी की प्रसिद्धी उनके एक मात्र काविग्रंथ सत्सई के कारण है जिसमें कुल मिलाकर 713 दोहे हैं इस ग्रंथ पर संस्कृत एवन प्राकर्थ के अनेक ग्रंथों का प्रभाव है जिनमें प्रमुख हैं आर्या सप्चती, अमरुक्षतक, गाथा शप्चती बिहारी आमेर के मिर्जा राजा जैसिंग के दरवारी कवी थे कहा जाता है कि जब बिहारी जैपुर पहुँचे उस समय महाराज जैसिंग अपने नबोढ़ा रानी के प्रेम में इतने आशक्त थे कि राजकाज भूल कर महल के बाहर तक नहीं निकलते थे तब बिहारी ने यह दोहा लिखकर उनके पास प्रेशित किया नहीं पराग नहीं मधूर मधू नहीं विकास इहकाल अली कली ही सौब इंधियो आगी कौन हवार इस दोहे में अन्योकती अलंकार के माध्यम से जो व्यंग किया गया था उसे राजा जैसिंग ने तुरंट समझ लिया और वे महल से पाहरा कर राजकाज में सनलगन हो गया राजा ने उन्हें बहुत सम्मान दिया और ऐसे ही दोहे लिखने का निर्देश दिया कहा जाता है कि बिहारी को प्रतेक दोहे की रचना के लिए एक अशर्फी प्रदान की जाती थी बिहारी की कविताओं में भक्ति भावना और निती का भी सम्यक समावेश हुआ है उनके निती संबंधी दोहे अत्यंत प्रसिद्धे हैं जैसे तंत्रीनाद कवीतरस सरसराग रतिरंग अन बूडे बूडे तिरे जे बूडे सब अंग और नर की अरू नल नीर गती एकए करी जोए जेतो नीचो हुए चले तेतो उचो हुए अर्थात मनुस्य जितना बिनम्र होता है उतना ही उचा उठता है तथा कुछ विसे ऐसे हैं जिनमे व्यक्ति को अधूरे मन से नहीं अपितु पूर्ण मन से ही उतरना चाहिए बिहारी की भक्ति भाबना में भी उक्ति वैचित्र एवं अलंकारिक्ता का समावेश है जैसे मेरी भव वाधा हरव राधा नागरी सोए जातन की जाई पड़े स्याम हरित्दुति होए यहां कवी राधा की वंदना करते हुए भी शलेस अलंकार की बल से नीचे वाली पंक्ती में तीन तीन अर्थों का समावेश कर सके है बिहारी के अलंकार योजना भी उच्चकोटी की है असंगती, विरोधाभास, प्रतीप, अनियोक्ती, उप्मा, उत्प्रेक्षा, रूपक, अलंकारों का प्रयोग उनके दोहों में परियाप्थ हुआ है असंगती अलंकार का एक उदारन है द्रिग उर्जत, तूटत कुटुम, जुरत चतुर चित प्रीती बिहारी गागर में सागर भरने की कला में निसनात थे अर्थात कम शब्दों में अधिक भाव वेंजना करने में कोई उनकी बरावरी नहीं कर सकता था बिहारी के विरह वर्णन में शारेरी क्रिस्टा एबं विरहताप का अतिश्योक्ति पुर्ण वर्णन हुआ है आचारे शुक्ल के अनुसार यह विरह वर्णन कहीं कहीं मजाग की हद तक पहुँच गया है विरह विकल नाईका की व्याकुलता को दिखाने के लिए उन्होंने कई बार अतिश्योक्ति का सहारा लिया है विहारी मूलता श्रेंगार रस की कवी है जो मुक्तक शैली में तथा दोहा चंद में रचनाई करते हैं बीच बीच में सोठा का परियोग भी कवी ने किया है विहारी सथ्षाइ की अनेक टीकाएं लिखी गएं जिन में से कुछ प्रसिद टीकाएं इस प्रकार हैं कृष्ण कभी की टीका जिसमें प्रतेक दोहे पर कवित लिखा गया है हरी प्रकास टीका ललू लाल चंद्री का टीका सरदार कभी की टीका सुर्ति मश्र की टीका बिहारी सत्सई का संपादल ब्रज भाषा कावे के मर्मग्य बाबु जगरनात दास रतनाकर ने बिहारी रतनाकर नाम से किया है मुक्तक रचना के सभी गुन बिहारी सत्से में मिलते हैं आचारी रामचंद्र शुक्ल के अनुसार मुक्तक में प्रबंध के समान रस की धारा नहीं रहती अपीतु इसमें तो रस के ऐसे छीटे पड़ते हैं के हिरदय कलिका थोड़ी देर के लिए खिल उठती है यदि प्रबंध काव्य एक विस्त्रित बनस धली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता बिहारी सत्सई के दोहों की प्रशंसा करते हुए किसी आलोचक ने कहा है सत्सईया के दोहरे जियो नावक के तीर देखन में छोटे लगें घाव करे गंभीर बिहारी में कल्पना की अद्भुत शक्ती थी साथ ही वे कम शब्दों में अधिक भाव व्यक्त करने की कला भी जानते थे इसलिए बिहारी सत्सई मुक्तक कला की द्रिस्टी से उच्च गोटी का काव्य बन गया है आचारे रामचंद शुक्ल के अनुसार जिस कवी में कल्पना की समाहार शक्ती के साथ भाशा की समास सक्ती चितने ही अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक रचना में सफल होगा यह चमता बिहारी में पूर्ण रूप से विद्द्यमान थी बिहारी मूलतश रिंगार के कवी है हाव और अनुभावों की जैसी योजना बिहारी सत्सई में उपलब्द होती है वैसी किसी अन्ने काव्य ग्रंत में नहीं मिलती बिहारी की कविता में उच्च गोटी का शब्द शिल्प एबं शब्द चयन विद्द्यमान है ब्रज भाशा पर उनका असाधारन अधिकार था तथा वे बहुग्य थे उन्हें आयूरवेद, जयोतिस, गनित, इतिहास, पुरान, आदी की वी जानकारी थी बिहारी निश्य ही रितिकाल के सर्विस्रेष्ट एवं प्रतिनिधी कवी है भाव पक्ष एवं कला पक्ष दोनों ही दृष्टियों से बिहारी सत्सई रितिकाल की प्रतिनिधी रचना कही जा सकती है रितिसिद्ध कावेधारा के दूसरे प्रमुक कवी है रसनिधी रसनिधी दतिया राजा के बरौनी इलाके के एक संपन्न जमेंदार थे इनका वास्तविक नाम प्रिथवी सिंग्था और रसनिधी नाम से ये कावे रचते थे रसनिधी की रतन हजारा विश्नुपद किर्थन, कवित, बारह मासी, रसनिधी सागर, हिंडोला, अरिल, आदी रचनाए प्राप्थ हुई है इन सभी रचनाओं में उनकी रतन हजारा सरवाधिक प्रख्यात रचना है ये रचना बिहारी के अनुकरन पर लिखे दोहू का संग्रा है रसनिधी रसिक कवित है, श्रिंगार वर्णन उनके कावे में अत्यधिक मात्रा में दिखाई देता है इसलिए इस धारा के अन्य कवियों से उनका काव्य कुछ अलग सा दिखाई पड़ता है प्रेम की सरस उक्तियों में रसनिधी को अच्छी सफलता मिली है क्योंकि श्रिंगारी कवि को जिस मस्ती और मन की तरंग की आविशक्ता होती है वह रसनिधी में प्रचूर मात्रा में थी रतन हजारा के वर्णे विशय और अभिवेंजना शैली पर विहारी की श्रिंगार भावना का गहरा प्रभाव परिलक्षित होता है रितिसिद्ध काविधारा के तीसरे प्रमुक कवी हैं निरिप शंभू निरिप शंभू, शंभू महाराज, शंभू उपनाम से रचना करने वाले इस मराठी भाशी हिंदी कवी के संबंध में हिंदी साहित्य के विभिन इतिहासों में मत भेद पाया जाता है प्रिहत इतिहास में इन्हें सितारा गढ़ वाले राजा शंभू नात सिंग सौलंकी कहा गया है वस्तुता हिए कवी कोई और नहीं छत्रपती सिवाजी महाराज के सुपुत्र संभाजी अर्थात निरिप शंभू है फार्सी का इन्हें अच्छा ग्यान था साथ ही अलंकार शास्त्र, पुरान और संगीत की सिक्षा भी उन्होंने प्राप्त की थी मराठी भाशी छेत्र में भले ही आज की भाशा में अहिंदी छेत्र हो किन्तु इतिहास साक्षी है कि आदिकाल से इस छेत्र का लगभग हर महान कवी मराठी के साथ साथ हिंदी में भी रचना करता आया है जहां तक शंभूराज के ब्रज भाशा के अध्यन का प्रशन है कहा जाता है कि जब शिवाजी को छल कपट से औरंग जेव ने आगरा में कैद कर लिया था उस समय शंभूराज भी उनके साथ थे जब शिवाजी बड़ी कुशलता से उस कैद से छूटे थे तो रास्ते में शंभूराज को मतुरा में ब्राह्मन पुत्र के वेश्ड में केसो पंथ के पास छोड़ाए थे संभवता यहां ही शंभूराज ने ब्रज भाशा का अध्यन किया देश प्रेम, काव्य प्रेम और रसिक्ता नृप संभू के वेक्तित्व के अभिन पहलू है उनके प्रेमी वेक्तित्व की अनेक कथाएं मराथी भाशी छेत्रे में प्रचलित है शंभूराज ने बुद्ध भूशन नामक संस्क्रित ग्रंध की रचना की थी अब तक उनकी हिंदी भाशा की तीन रचनाएं प्राप्थ हुई है नाई का भेद, नक्षिक और सब्तशतक रितिसिद्ध काव्य धारा के चौथे कवी निवाज है हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंधों में निवाज नाम के तीन कवियों का नाम मिलता है यह निवाज अंतरवेद के रहने वाले ब्राहमन थे जिनका जन्म समय सन 1680 के आसपास है मिश्रवंधों के अनुसार ये भागवत कवी के एक दोहे में उल्लिखित होते है भली आनू कली करत हो छत्र साल महराज जह का भगवत गीता पढ़ी तह कवी पढ़त निवाज इस दोहे के आधार पर यह माना जाता है कि कवी भगवत के पस्चात निवाज महराज छत्र साल के दरवार में नियुक्त किये गये थे आचारे शुक्ल ने निवाज का औरंग जेब के पुत्र आजम साह के हां रहने का संकेत भी किया है डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त ने शुक्ल जी के मत को पूर्णता भ्रामक मान कर उन्हें मुसल्ले खान का दरवारी कवी माना है निवाज कृत सकुन्तला नाटक वस्तुता नाटक ना होकर दोहा, चौपाई, सवया, आधी छंदों में लिखा पदबध आख्यान है इसके अतिरेक्त निवाज के कुछ अस्फुट छंद भी प्राप्त हुए हैं जिनका प्रधान स्वर श्रिंगार है इससे अनुमान किया जाता है कि इनोंने श्रिंगार का व्यापक वर्णन करने वाला कोई ग्रंथ लिखा होगा परन्तु अवव नहीं मिलता आचारे शुकल लिखते हैं, इनकी भाशा बहुत परिमारजित, व्यवस्थित और भावव उप्योक्त है उसमें भारती के शब्द और वाक्य बहुत कम मिलते हैं इनके अच्छे श्रिंगारी वर्णन की प्रविती इनकी विशेस्ता जान पड़ती है जिसमें कहीं कहीं ये अश्लिलता की सीमा के भीतर जा पड़ते हैं रितिसिद्ध कावेधारा के अगले कवी हैं हठी जी ये राधा बल्लव संप्रदाय के कृष्ण भक्त कवी थे इस संप्रदाय के ग्रंधों में इनका जन्मस्थान चर्खारी माना जाता है यद्धपी ये भक्त कवी थे लेकिन इनका लिखा एक मात्र उपलव्द ग्रंध श्री राधा, सुधा, शतक, रिति से प्रभावित है इसका रचनाकाल आचारी रामचंद्र शुक्ल ने 1780 इस्वी माना है जो इस रचना में उलिखे थे डॉक्टर विजेंद्र सना तक लिखते हैं कि इनकी अप्रिस्तुत योजना, वचनवक्रता, लाक्षनिक्ता, आदी सभी गुन, रितिकाली, चोटी के कवियों से टक कर लेते हैं अलंकार की ऐसी सजीब और सुन्दर योजना इन होने की है किश्रोता अर्थ गौरव की अपेक्षा कहीं कहीं शब्द गौरव पर ही अधिक मुग्द हो जाता है किन्तु शब्द सौस्ठव के फेर में पढ़कर अनुप्रास आदी के शैथिल्य को इन होने अंगिकार नहीं किया यही इनकी विशेस्ता है रितिसिद्ध काव्यधार के एक और कवी है पजनेश इनका जर्म पन्ना में सन 1815 के लगभग माना जाता है आचारे शुक्ल ने पजनेश का रचनाकाल 1848 के आसपास माना है इनकी दो रचनाएं बताई जाती हैं नक्षिक और मधुरप्रिया किन्तु ये दोनों रचनाएं उपलब्ध नहीं हैं इनके उपलब्ध असपुट काव्य का एक संक्रन पजनेश प्रकास भारती जीवन प्रेस काशी से प्रकाशित हुआ है जिसमें अधिकतर कवित अंगवर्नन के मिलते हैं इसी के आधार पर ये श्रिंगारी कवी सिद्ध होते हैं भाव और अभिव्यक्ति दोनों पक्षों पर रिती परंपरा का प्रभाव अवश्य है किन्तु उसमें वे पूर्ण रूप से बध नहीं है श्रिंगार रस के लिए इनकी भाव योजना तो परंपरा मुक्त ही है लेकिन भाशा में नवीनता है फार्सी शब्दों का प्रयोग अत्यधिक मात्रा में किया गया है साथ ही कोमल वेंजना होने पर भी इन्होंने करकश कठोर शब्दों का प्रयोग किया है इतना होने पर भी पद्विन्यास का कौशल इनकी कविता में है जिसके कारण इनके कवित सवयों को पढ़ते समय ले स्वर के आनंद में कोई व्यागात नहीं पहुंचता रितिसद कवियों में इनके अतिरेक्ट राम सहाय दास की राम सत्सई, ब्रिंद की बारहमासा, नयनपचीसी, पवनपचीसी, यमक सत्सई, वेणी भाजपै के अस्फुद्छंद, विक्रमादित्य की, विक्रम सत्सई, कृष्न कवी की बिहारी सत्सई की टीका, आधी इस तह के उन लेखनीय कवी और उनकी रचनाय मानी जाती हैं।